तो दोस्तों अगर आप गूगल क्रोम यूज कर रहे हो तो अब से आगे गूगल क्रोम को यूज करना आपके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है, क्योंकि गूगल क्रोम की वजह से आपकी डिवाइस यानी आपका मोबाइल, पीसी, लैपटॉप, कंप्यूटर है वो हैक हो सकता है। इंडिया गवर्नमेंट ने गूगल क्रोम को लेके हाई अलर्ट है वो जारी किया है। खुद इंडिया गवर्नमेंट ने गूगल क्रोम में एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, पूरी तीस कमियां निकाली हैं। अगर आप गूगल क्रोम को यूज करते हो तो भैया इस बीमारी को जानना भी आपके लिए जरूरी है, इसलिए वीडियो है मैं आपके लिए अवेयर करने के लिए बना रहा हूं, मेरे साथ हो आप बने रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, ऑल वर्ल्ड में फिलहाल गूगल क्रोम ब्राउजर सबका फेवरेट ब्राउजर वो बन गया। जब शुरुआत में नया नया गूगल क्रोम मार्केट में आया था ना, तकरीबन दो हज़ार आठ में, तो उस समय माइक्रोसॉफ्ट का इंटरनेट एक्सप्लोरर है वो चल रहा था। शायद उसमें आपने काम किया नहीं किया, लेकिन मैंने सो तो इंटरनेट एक्सप्लोरर में अच्छा है वो काम किया है। जब ये गूगल क्रोम मार्केट में आया तो लोग इंटरनेट एक्सप्लोरर को भूल गए और सारे के सारे जो यूजर हैं गूगल क्रोम पे है वो आ गए। अब दोस्तों आपको पता है कि मार्केट में सबसे ज्यादा जहां पे यूजर होंगे तो भैया हैकर की नजर है वहीं पर भी होगी। तो ऐसे में गूगल क्रोम को काफी सारे यूजर हैं ऑल वर्ल्ड में यूज करते हैं। अब हैकर की जो निगाह है वो गूगल क्रोम पे टिकी हुई है, क्योंकि यही से वो सबसे ज्यादा डाटा है वो चुरा सकता है। तो ऐसे में गूगल क्रोम है वो हाई अलर्ट पे है वो आ गया। आज के समय में चाहे वो मोबाइल डिवाइस ले लो या फिर लैपटॉप ले लो, कंप्यूटर ले लो या पीसी ले लो, कुछ भी ले लो, हर जगह हम गूगल क्रोम को यूज करते हैं। आप भी करते हैं और मैं भी करता हूं। लेकिन भैया यहां पे अपने इंडिया गवर्नमेंट ने गूगल क्रोम के यूज को लेके हाई अलर्ट जारी कर दिया है। अपने इंडिया गवर्नमेंट का एक डिपार्टमेंट है सीईआरटी, जिसे सिट भी बोलते हैं, यानी Indian computer emergency response team. ये एक ऐसी साइबर टीम होती है जो साइबर सिक्योरिटी है यूजर को प्रोवाइड करवाती है, यानी हमें प्रोवाइड करवाती है। इंटरनेट की दुनिया में साइबर सिक्योरिटी को लेकर निगाह रखती है। कहीं पर भी यदि कोई कमी पाई जाती है तो तुरंत ये हाई अलर्ट है वो जारी कर देती है और इसका ये रिस्पॉन्स बनता है कि कैसे भी करके यूजर को है डाटा से बचाया जाए या हैकर से वो बचाया जाए। तो ऐसे में सिट ने भी हाई अलर्ट जारी किया गया और यहां पे गूगल क्रोम में पूरी तीस कमियां निकाली गई हैं और इन तीस कमियों में सात कमियां तो ऐसी हैं जिसकी वजह से आपका डाटा है हाई अलर्ट पे हैक हो सकता है हैकर के द्वारा। अब यहां पे दोस्तों गूगल ने खुद भी स्वीकार कर लिया, हाँ हमारे प्रोग्राम में यानी हमारे गूगल क्रोम के अंदर ये तीस कमियां पाई गई हैं। इन तीस कमियों में तो भैया बाईस कमियां तो फिलहाल गूगल क्रोम ने है वो अपडेट कर दी है, बाकी और भी सात आठ कमियां हैं जिसपे गूगल क्रोम या गूगल टीम का वो अपडेट चल रहा है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप भी अपने डिवाइस में गूगल क्रोम को यूज कर रहे हो तो यूज मत कीजिएगा। अब आप ये कहोगे यार हम यूज नहीं करें तो इसके बदले हम क्या करें, तो दोस्तों आपको यहां कहना चाहूंगा, देखिए, अगर आप गूगल क्रोम को ही यूज करना चाहते हो तो पहली बात तो है कि तुरंत आप इसे अपडेट कर लीजिएगा। अगर आप मोबाइल में यूज कर रहे हो तो गूगल प्ले पे जाके इसे अपडेट कर लीजिएगा। पीसी, लैपटॉप, कंप्यूटर में यूज कर रहे हो तो इसकी सेटिंग में जाकर के है इसे अपडेट है वो कर लीजिएगा। और दोस्तों मेरे देखने में ऐसा है कि कुछ मोबाइल डिवाइस के अंदर जिस अब इसको अपना अपडेट करते हैं तो ये अपडेट नहीं हो पा रहा। अगर ये समस्या आपके डिवाइस में भी है तो भैया आप इसे डिसेबल कर सकते हैं या अनइंस्टॉल है वो कर सकते हैं, और इसका जो लेटेस्ट जो अपडेट है वो आप जरूर अपडेट कीजिएगा, इससे ही आप बच सकते हैं। क्योंकि फिलहाल भी इसकी सात आठ कमियां हैं, गूगल ने दूर नहीं की है, तो ऐसे में बड़ा ही रिस्क मामला है दोस्तों। देखिए, अगर हैकर आपके गूगल क्रोम पे आता है तो भैया आपके सिस्टम के अंदर, आपकी डिवाइस के अंदर जितना भी डाटा वो चुरा के ले जाएगा। और आपको पता है कि यार हम सब गूगल क्रोम है अच्छी तरह से यूज करते हैं और अपना दिमाग भी मास्टरमाइंड है, सारे पासवर्ड सेव करके रखते हैं। अगर आप एक यूट्यूब क्रिएटर हो तो भैया आपके लिए तो ये बहुत हाई अलर्ट है। अगर आप ऑटोमेटिक गूगल क्रोम के अंदर पासवर्ड सेव करके रखते हो तो भैया जल्दी से अपडेट कर लीजिएगा, वरना बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। ये केवल क्रिएटर की बात नहीं है, ये सभी यूजर की बात है जो गूगल क्रोम को यूज करते हैं। अब काफी सारे दोस्त ये भी पूछेंगे तो यार हम गूगल क्रोम को यूज नहीं करें तो इसका जो अल्टरनेट है वो क्या हो सकता है। तो दोस्तों देखिए, मार्केट में बहुत सारे ब्राउजर आपको देखने को मिल जाते हैं, चाहे वो प्ले स्टोर की बात कर लो या फिर और भी अपने पीसी लैपटॉप सेटअप की बात कर लो, लेकिन काफी सारे ऐसे ब्राउजर हैं जो बिल्कुल अनसेफ हैं, उसमें सिक्योरिटी का कोई मामला नहीं। लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे जो इसका जो अल्टरनेट है वो आपको बताता हूं। देखिए, आप माइक्रोसॉफ्ट का जो लेटेस्ट चल रहा है ना एज, वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। पहले इंटरनेट एक्सप्लोरर था माइक्रोसॉफ्ट का, वो चला गया, अब एज है इसका वो आ चुका है, तो आप डाउनलोड कर सकते हो या इंस्टॉल कर सकते हो। इसके अलावा एक ब्रेव ब्राउजर जो कि आजकल बड़ा ही फेमस है और सिक्योरिटी के मामले में भी अच्छा है, वो आप आसानी से यूज कर सकते हो। और इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे ब्राउजर आपको देखने को मिल जाएंगे, आप यूज कर सकते हो। लेकिन पहले जो भी ब्राउजर आप यूज करो तो भैया सबसे पहले उसके बारे में जान लीजिएगा इस इंटरनेट की दुनिया में कि ये ब्राउजर कैसा है, किस तरह से हमको जो सिक्योरिटी है वो हमें प्रोवाइड करवाता है, जान लीजिएगा। क्योंकि वैसे मैं एक लंबी लिस्ट जारी करूंगा या बताऊंगा तो यार वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। तो फिलहाल तो मैं आपको दो ही सजेस्ट करूंगा, या तो आप ब्रेव है वो आप यूज कर सकते हो, या फिर जो माइक्रोसॉफ्ट का एज है वो आप यूज कर सकते हो। और बाकी गूगल क्रोम ही यूज करना चाहते हो ना तो इसे अपडेट है वो कर लीजिएगा। और आप भी देखिए फिलहाल इसके नए नए अपडेट आएंगे तो तुरंत अपडेट है वो कर लीजिएगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और इस वीडियो में भी अपने दो सभी दोस्तों में वो फैला दो ताकि यार उनको भी वो पता लग जाए। और दोस्तों मुझे ये बताना, आप गूगल क्रोम को यूज करते हो नहीं करते हो? यार मैं तो करता हूं, मेरे एक एक डिवाइस में नहीं, मैं तो सभी डिवाइस में गूगल क्रोम को यूज करता हूं, चाहे वो मोबाइल फोन हो, अपना ये सिस्टम हो, कंप्यूटर हो, लैपटॉप, कोई, हर जगह मैं तो यही यूज करता हूं। अब आपको बताना आप क्या यूज कर रहे हो।
ये जो कमियां निकल के सामने है तो थोड़ा सा आपको अटपटा सा लगा या नहीं लगा, कमेंट करके मुझे जरूर बताना। वीडियो को यार शेयर वो जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।